students this is your maths period today we will start exercise 1.8 exercise 1.8 write the greatest and smallest five digit numbers by using हमें greatest and smallest five digit number बताना है greatest और smallest में क्या होता है अगर आप basically देखे तो greatest का मतलब क्या होता है arrange digit in descending order और smallest होता है arrange digit in ascending order आपको पता ना descending order क्या होता है आपने third class में भी किया है descending order होता है greatest to smallest क्या होता है descending order greatest to smallest और ascending order होता है smallest to greatest छोटे से बड़ा और बड़े से छोटा now we will start question number one write the greatest and smallest five digit numbers by using greatest number आपको greatest number मतलब descending order में arrange करना है 3, 2, 1, 8, 7 पहले count करो यह five digit है यह one, two, three, four, five yes five digit ही है हमें सबसे पहले greatest number लिखना है eight greatest है इस पे cross कर दो क्योंकि फिर confused हो जाएंगे फिर seven seven लिखकर cross कर दो इन बच्चे वे में से greatest कौन सा है three, three लिख दो, cross कर दो इस पे इन बच्चे में से greatest क्या है two two लिखो इस पे cross कर दो and में क्या बच्चता है one ठीक है यह आपका होगा greatest number smallest number इसी को क्या कर दो इसी का posit कर कर देखो सबसे छोटा one cross कर दो उसके बाद बच्चे में से छोटा two cross कर दो इन में से छोटा कौन सा है three, three को cross कर दो इन दोनों में से छोटा कौन सा है seven, seven cross कर दो and में क्या आएगा eight अब बहुत ध्यान से देखो eight, seven, three, two, one इसी का posit चल रहा है one, two, three, seven, eight तो यह ascending and descending order सी होते हैं next one देखे six, zero, one, two, three अब आप देखो greatest में सबसे बड़ा six, फिर three फिर two, फिर one और फिर zero smallest में देखे smallest में आप कहोगी जब यह इसका repeated है तो zero firstly आना चाहिए अगर मैं zero को लिख दू पहले अगर मैं पहले zero को लिख दू फिर one, two, three, six one, two, three, zero one, two, three, six five digit हो गए जीरो तो अगर यह तो zero है तो देखा जाए तो कितने digit हो गई है four digit और मुझे कितने digit चाहिए थी five digit तो इसलिए zero को बाद में लिखा जाता है जब हम smallest number बनाते हैं तो zero को छोड़ो अब देखो छोटा वाला number कौन सा smallest three, six ताकि यह क्या बन जाए हमादी smallest digit अगर हम zero को पहले लिख देंगे तो हमारी only four digit ही count होंगे और हमें कितने digit चाहिए five digit अब इसमें आप देखिए फिर remaining में से कौन सा बढ़ा है remaining means बचे में में से कौन सा बढ़ा है five अब seven और five को छोड़ दो तो क्या बचेगा three फिर two और फिर one अब इसी का पॉजिट देखो one, two, three, five, seven one one के बाद क्या रहेगा two, फिर three, फिर five, फिर seven यह था आपका greatest and smallest number की formation अब हम करते question number second write the greatest and smallest six digit number by using smallest and greatest six digit number आपको बताना है same as it is है महाँ five digit थे, यह six digit है आपको greatest बताना है पहले nine जाएगा फिर eight, फिर seven, फिर three, फिर one और फिर zero लेकिन smallest के case से मैंने आपको बताया कभी भी zero पहले नहीं आएगी नहीं तो वो five digit रह जाएगा फिर पहले zero के बाद और देखो कौन सा चोटा है one, one के बाद zero आएगी फिर three, फिर seven, फिर eight, फिर nine फिर as it is चलेगा, ओकी देखें इसमें सबसे बड़ा कौन सा है eight, फिर उसके बाद eight को भूल जाओ, बाकी बचेवे मैं से बड़ा कौन सा है, seven फिर seven को क्रॉस कर दो बचेवे मैं से चोटा कौन सा है, six six को क्रॉस कर दो बचेवे मैं से चोटा कौन सा है, five five को क्रॉस कर दो, बचेवे मैं से चोटा कौन सा है, four, फिर one cross करने से मैं पता लग जाते हैं यह digit use हो चुकी है अब सबसे छोटा 1 फिर उससे बढ़ा 4 उससे बढ़ा 5 फिर उससे बढ़ा 6 फिर 7 एंड में 8 इसी तरह से आपको यह sums करने हैं देखें यहाँ पर सबसे बढ़ा 9 cross कर दो इसको 7 यहाँ पर cross करने है फिर 5 फिर 3 फिर 2 फिर 0 अब यहाँ आप देखें पहले में 0 नहीं लिख सकती तो सबसे पहले 0 के बाद छोटा नमबर देखें 2 के बाद 0 आएगा 53579 इस तरह से कोशन नमबर 1 और 2 आपको करने हैं जब भी हम smallest digit नमबर बनाएंगे smallest नमबर बनाएंगे कभी भी 0 पहले नहीं आएगी 0 के लावा जो छोटा नमबर है उसके बाद 0 आएगी ठीक है यह कोशन नमबर 1 और 2 है आपको अपनी बुक में प्रॉपर डिजिट फोर्मेशन के साथ फिल करना है ओके अगर कोई भी डाउट रहता तो आप मुझे से क्लियर करने ना थैंक यू हाव नाइस टे